वो हमारे दोस्त अब्दिलमुईज जाफरी जो के कानून के बाहर हैं और कानून की प्रेक्टिस भी करते हैं वो तश्रीफ लेया हैं क्यों ना ये सवाल हम उनसे कर लें जाफरी सहाब हमें बताएं कि एक तो जो खत आज जिसका बड़ा चर्चा है सारी अख़पारों में इ जो है वो आपको क्या लगता है कि ये मुनासिब तर्जे अमल है एक जज का इस तरह का खत लिखना और फिर वो मीडिया में आ जाए और शुक्रिया साहब इफ्थकार साहब नादिया साहब मेरे खाल से इसमें जो बुराइयां जितने भी लोग पॉइंट आउट कर रहे है वो नक्स को अमूमी तोर पे तो आइडेंटिफाइ कर रहे हैं लेकिन कोई स्पेसिफिक इशू उठा नहीं पा रहे हैं क्यूंकि असल में कोई स्पेसिफिक इशू उने मिले गां नहीं इसमें एईसा साहब ने अपनी राय का इजार नहीं किया है उन्होंने लफाजी के अंदर नाकिदी तर्जे अमल इस्तिमाल नहीं किया है। उन्होंने कोई भी तरीके से कोई एनीफिंग अदर दन फैक्ट नहीं प्रिजेंट किया है। और उन्होंने जो बात बेयान किये वो सुप्रीम कोर्ट रूल्स की तश्री बेयान किये और मंतक के साथ बेयान किये और और उन्होंने तीन मेजर पॉइंट में नजर में हाइलाइट किया है पहला उन्होंने यह हाइलाइट किया है कि आपने अगर एक 183 आर्टिकल 183 के तहत अज़ खुद नोटिस के लिए सुप्रीम कोड को फंडेमेंटल राइस की इंपोस्मेंट के लिए अगर एक प्रेटिशन की गई थी उसकी हेरिंग नहीं होती उस पर और होता है तो उसके और को करना या नहीं करना का फैसला आपने आठवी सिन्योरिटी दिनाव जैस्टिस मुझी वक्टर साथ बैट कर फैसला किया कि मैं इसको साटरड़े को सुनूंगा और उस वक्त आपने ऐलान किया कि अगर कोई सिदार्टी रेफरेंस आ रही है तो उसको भी इसके साथ टैग करके इसको कलब करके सुन लिया जाए अब इसमें तकनीकी तोर पे एक फेटल इशू है इससाथ के मताबिक और वो यह है कि सिदार्टी रेफरेंस के अंदर सुप्रीम कोर्ट इजारे राय करता है उपाइन करता है उसका उपिनियन जो है वो अबलिगेटरी होता है सुनना वो एक अलग हैस है लेकिन वहां पर अफिजिज अबल तो सबसे बड़ा जो हिलक्लाइब करते हैं तो यह करते है कि क्ría इस सवाल का जवाब देना मुनासिब है भी या नहीं कि यह सवाल जो है यह आए आईनी तो पर एक सवाल बंता है या नहीं तो पहले तो वह फैसला होना था सवाल आप के सामने अभी है इ उस सवाल का होना या ना होने को अभूर करके, उस सवाल का सुनने लायक होने या ना होने को इन अफेक्ट अभूर करके, एक और्डर चॉंस्टुशनल जूरिजडिक्शन के साथ उसको कलब कर दिया. जहां पर आपका काम है हुकम देना और गहर मामूली तूरप हुकम देना क्योंकि 183 पॉर्टिशन है तो एक तो उनोंने ये टेक्निकल बात जैस की जो के मेरे खाल से मानिखेज है उसी टेक्निकल बात के अंदर उनोंने जो दूसरी बात रेस की वह यह कि कि भाई ये पांच जजज जो बन रहे हैं, मैं जब तक सीनियर मोस्ट नहीं था, जस्टिस के बाद तो समझ आती थी, लेकिन ये रिवायत तो आज तक भी काइम है, पहले तो ये रिवायत टूटी कि जब भी कोई बेंच बने तो सीनियर मोस्ट अवेलिबल जजज तो अगर ये दूसरी रिवायत भी तोडनी थी, तो कोई मनतक होती, कोई कोई डिस्क्रेशन का स्ट्रक्शर होता, क्योंकि सुलंगी साथ, सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो तमाम हुकूमती फंक्शन के ओपर कदगने पिछले 82 सालों में लगती आई हैं, वो इस बन्याद पर लगती आई हैं कि आपका जो सवाब दीदी इ इफ्तियार को आप किसी तरीके के धांचे में डालें, उसको स्ट्रक्शर करें, आप खुदा नहीं हैं, आप खादम हैं, तो इसी मनतक को आगे बढ़ाते वे सबसेडियारिटी, प्रपोर्शनलिटी और रैशनलिटी कारून पर भी अपलाए करती हैं, तो एक फैसला किया करता हो, अब यह सारी चीजें जो हैं, इस डिस्क्रेशन को स्ट्रक्शर करना, काजी सहब कहने हैं, यह बेंच बनने में भी स्ट्रक्शर होना चाहिए, मुझे भी पता चले कि 13th senior most, 8th senior most, 3rd senior most, और आपका मजमुआ जो है, यह इतना मुनफरिद क्यू है, कि बाकि जज़ जो हैं, वो इंक्लूड नहीं हुए, यह फुल कोट इंक्लूड नहीं हुआ, और इससे आगे कोई बात नहीं की और शायद मैं भी थोड़ा सा आगे निकल गया, और इस सब कुछ के अंदर जो एक पाटिसिपेटरी किर्दार होता है, उसको मेरे खाल से काजी साब में आज इसरी का सरबरा है, यह एक्जेक्यूटिव का देप्टेशनिस्ट है, यह पर क्या कर रहा है? कि वजिर आजना हॉस्ता एक अफसारशाही का मेंबर है। यह एक जुडशरी की आजदी पर एक एक बुनियादी वार है। और यह पहली बार नहीं कह रहे ह। यह सिभ सिज्शन ही सब इसा नहीं यह बार बार यह बात हुई है, कि basically आप जब independence of the judiciary guaranteed थी तो रेजिस्टार की seat को आप deputationist से भरके इसके उपर एक हर्फ लगाते हैं और एक ऐसी हर्फ लगाते हैं जो पहले के सुप्रीम कोड लगने नहीं देता था सुप्रीम कोड ये रेजिस्टार वाला office बहुत करीब अपने दिल के रखता था ये बकाइदा एक surrender संजा गया जब ये हुआ और बार बार पर होता गया और देखें अगें सुप्रीम कोट के अपने orders आड़े आते हैं अमीर हानी मुस्लिम साहब का 480,000 civil servants के hierarchy को completely append कर दिया था उसकी धजियां भिखेर दी थी इस बुनियाद पर ये डेप्यूटेशन जो है ये इलीगल है कि जहां डेप्यूटेशन का उज़र इस्तमाल करते हुए आप लोगों को X से Y में फिट करके बूल जाते हैं लहाजा डेप्यूटेशन जो है वो सिफ एक emergent need की बुनियाद है की बुनियाद पर की जाती है और दूसरी बात ये कि आप डेप्यूटेशन पर किसी जुडिशियल ऑफिस के अंडर से किसी को ले लेंगे ये एक्जेक्यूटेफ से क्यों आ रहा है अब ये ये तीन चीज़ें जो उनने हाइलाइट की मेरे खाल से तीनों अलग अलग बुनियादों पर बहुत जरूरी थी हाइलाइट करना पॉब्लिक पॉलिसी के हवाले से थी किसी पर्पी जात के ओपर कोई बात नहीं की उन्होंने और ये पॉब्लिक इंस्टूशन के हवाले से थी और उन्होंने जिन सब लोगों को सी सी किया जहां से वह बात लीक हुई जो लीक होके मेरे पास भी पहुंच जनेरल को सीची किया आडविके जनेरल तमाम प्रोविंसेस को भेजा जजस्टार अगर बसकाजी साथ यह तमाम जजस को साइन करने से पहले भी जटेते कि आप भी मेरे साथ साइन करना चाहेंगे या नहीं तो मेरे ख्याल से इनको अपने आपके सिग्निचर्स मिल जाते और फिर इस खत का भांचाहीं इस खत का कैरेक्टर ही बता जाता फिर यह स्टोरी बहुत डिफरेंट हो जाती और बहुत ज्यादा अफेक्टिव है थैंक यू तो लंगी साब मैंने भी मैंने भी यह कहा कि जो कॉंटेंट है उस पर शायद को इतराल कि आपने इक्वाफ में किया था ने आगे और अगर ब्रदर जिजजग जो साथ ही बैटे थो ने किसी कमरे में जाकि उनसे बात कर देए जाती जब ब्रदर जिजजग इंकार रेते हैं यह नको रवया अच्छा नहोता गार मुनासब होता तो पहले उन दोस्तों के साथ ब इस पर आप कुछ कहेंगे जाफरी साब जो इस्तखार साब ने फरमाए जी मैं मैं जरा पसमनजर के उपर का हवाला देना चाहूंगा कि जहां एक फर्द की जिंदगी एक मुनजम साजिश के तहत तीन साल से उजार दी गई हो उनको पब्लिक के अंदर आज भी ट्विटर प अपनी बाते कर रहें यानि कि कोई सी बात में कोई सचाई होती तो आप समझते ठीक है चलें लोग इज़त उचाल रहें लेकिन आज तक एक रट लगाई वी है कि इन्होंने अपनी मनी ट्रेल नी थी इन्होंने अपनी मनी ट्रेल नी थी मेरे खिया जाफिशाब माफी चा हुआ। उसको समाट के लिए कैसा लगाया जा सकता है। मैं इतना पड़ा लिक आदम है। सवाल यह पैदा होता है कि क्वेड़ कि क्वर्वल डाकुमेंट बनना चाहिए था? मेरे ख्याल है एक जज्जमेंट ऐसे दी है, सब सारे पार्टसान को बता है. जी, तो उसके बाद उन्होंने, उन्होंने बहाइंड, उनकी खातून के बारे में जो भाषते हुए, वो भी लोगों को पता है. जी, सिर्फ से एक्जाटी, जो उन्हों ने पॉइंट रेस किया है, तो यह जो खत लिखा गया है, जो चप चुका है, अब उसकी कोई बाजगश्ट, कोई गूंज, कल कोई सुनाई देती है, जो वुकला हैं, वो क्या मोकफ अख्थियार करते हैं, क्योंकि सियासी जमातों को, जिसमें हुकूमत के इतादी है, उनको भी बुलाया गया है इसी पेशी के हवाले से, और इससे पहले ये भी वो कह चुके हैं, कि हम इस प्रॉसेस को जो एक आईनी प्रॉसेस जो चल रहा है, उसका जो निजामल अवकात है, उस पर असर अंदास होने नहीं देंगे, तो ये जो कुछ लोग खश्यात का इजार कर रहे थे, कि कहीं ऐसा तो नहीं होगा, कि जो अदम हैकमात की तहरीक यो है, उसका जो एक टाइम टाबल है, वो अशिक्ट हो, लेकिन Jafri साब आपने हमें वक्तिया, आपका बहुत शुक्रिया, Thank you, sir, My pleasure, Thank you. Thank you, majkaar very much. Thank you, Malik Saab. Thank you, Jafri Sahib, thank you. Nice, I know that you are fighting for the rights, but that is hope that we can achieve our goals. मैं और सुरंगी तो नकाम रहे हैं शहर आप जैसे यहां आखिए सब्सक्राइब ने चीज बड़ी इंटिरस्टिंग है कि विजीरियाना हाउस बहुत शुक्रादा अफरी साथ